युवा मोर्चा के नेतृत्व में आज पूरे छत्तीसगढ़ के भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, सभी मोर्चे प्रकोष्ठ के कार्यकर्ताओं ने एक जंगी प्रदर्शन किया, हल्ला बोल का कार्यक्रम किया, मुख्यमंत्री निवास का घेराव का कार्यक्रम किया। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री और पूरी कांग्रेस सरकार इस आंदोलन से डरी हुई है। मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ छोड़ करके दिल्ली भाग गए और हमारे यहाँ इस पूरे रायपुर को इन्होंने छावनी में तब्दील कर दिया। 8-8, 10-10 किलोमीटर दूरी पर हमारे कार्यकर्ताओं को रोका गया। लाखों की संख्या में हमारे कार्यकर्ता इस कार्यक्रम में सम्मिलित हुए और मुख्यमंत्री के गेट के सामने जाकर के उनके निवास तक उन्होंने अपना प्रदर्शन किया। कांग्रेस जिस तरीके से डर करके पूरे रायपुर को कंटेनर जोन घोषित किया है, आने वाले समय में कांग्रेस वेंटिलेटर जोन में जाएगी।
लेकिन आप लोग के कार्यक्रम शुरू होने से पहले प्रदेश के दो बड़े मंत्री रविंद्र चौबे और शिव डहरिया प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, उनमें ये कहा जाता है कि ये जो संख्या बल है वो 5000 है, 4000 है, 6000 है, छोटी जगह है, अगर उनको लाखों की संख्या में भीड़ जुटाना है तो साइंस कॉलेज में किया जाए। क्या लगता है संख्या बल की राजनीति है?
देखिए, सरकार तो पहले ही डर गई कि वो तो कहते हैं यहाँ पर लोग ना आए, उन्होंने प्रदर्शन के लिए पूरे प्रदेश में मना करके रखा हुआ है, ओपन करें ना यहाँ पर। और जिस तरीके से यदि बड़े दमदारी के साथ बात करते हैं, जो हम कहते हैं न केवल पुलिस ग्राउंड बल्कि कोई भी ग्राउंड हो वो हम भर के देंगे। हम मुख्यमंत्री के निवास तक पहुंचने वाले लोग हैं, भारतीय जनता पार्टी के जोशीले कार्यकर्ता हैं। और आज उसी के कारण से ये डर करके उल जुलूल बयान ये कांग्रेस के नेता दे रहे हैं, लेकिन इनके वास्तविकता को लोगों ने समझ लिया है, क्योंकि ये झूठ के पुलिंदे में लिपटी हुई एक कांग्रेस की सरकार, हमेशा ये लबरा सरकार आज जिस तरीके से लोगों को झूठ बोलते आई है, उसके कारण से ये जन आक्रोश उमड़ पड़ा है।
आंदोलन सफल हुआ?
बिल्कुल आंदोलन पूरी तरीके से सफल रहा और जिस तरीके से हमारे युवाओं ने बड़े उत्साह के साथ में, पूरे जोश के साथ में और जिस ऊर्जा के साथ में उन्होंने इस कार्यक्रम को किया, प्रदर्शन किया, सारे बैरिकेड्स तोड़े, इससे बड़ी बात और कुछ नहीं हो सकती है।
पूर्व मंत्री केदार कश्यप जिनका साफ तौर पर कहना है कि भूपेश सरकार डर गई बीजेपी के हल्ला बोल से और ये आंदोलन सफल रहा। कैमरा पर्सन विनम्र शर्मा के साथ आनंद के रायपुर, छत्तीसगढ़।